सौसार मा सर्वस्रेष्ट पोस्त पायवल सौसार मा सर्वस्रेष्ट पोस्त पायवल वाचे जे तैने हर हमें संडे स्कूल के बच्चे ऊपर चले जाएए । स्कूल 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 वां हाव along It will help you all the way, all the way, Tumshuri is the Bible Bible पड़ो और उसे मानो आज्या माते हुवे बड़ते तुम जा Bible पड़ो और उसे मानो आज्या माते हुवे बड़ते तुम जा जीवन में पाप है दिखाती है बचने का मार ये सिखाती है जो माने वो मनुष्ट बच जाता है जीवन का आनत वो पाता है Bible पड़ो और उसे मानो आज्या माते हुवे बड़ते तुम जा आज्या माते हुवे बड़ते है आज्या माते हुवे बड़ते है आज्या माते हुवे बड़ते है आज्या माते है आज्या माते है आज्या माते हुवे बड़ते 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 है चत्रुना द्रश्य द्रश्य सर्व कामने प्रव ही सुनाओं चुकरायला नाम में बांधिये छे āमारा स्रव विचारो है तमारा वशमा राको तमारा प्रवी सुन सांपर्थी अम्प्रतिकन दिहने भागत्य अमने पहुंचतो करो तमारा संपुर्ण स्वर्गे योजना मती कोई पन बाबत चुकी ना जवाई जेव तमारी हजूर मा आव्याचे सर्वनो तमे स्विकार करो अमारी प्राथना चे प्रभू तमारी हाजरी माती कोई खाली आते पाचू ना जाए तमारा प्रेमार रदय ने तुक्ति मले अमारी उंडाम उंडी जरुवयाद पूरी पडे अने तमारा वचन ने शोध्वान माते द्रण मन आपो अने तमारा वचन ने मानवाने द्रुष्तु रदय आपो अने तमारा वचन ने मानवामा अने आदीन थवामा तमाम अवरोध ने दूर करवामा अवे लिए आदीन ने थोट्वचन ने धाफ़ तमारा विचारों ने तमारा शब्दों ने आपो सार्वा महिमा अनमने आपिए छे कोय नी खास जरूरियद होए तो ते पूरी पाड़ जो I give thee all the glory and pray with thanksgiving in the exalted name of our Lord and Savior, Jesus Christ. We are turning to book of Acts in chapter 1 and verse 11. We are reading together and prayerfully, please. प्राटना पुर्ववक वाँचिये. Book of Acts in chapter 1 and verse 11 together. प्रेरितना कृत्या प्रेलो अध्याय अग्यारमी कलम साथे वाँचिये. Which also say, even of Delilly, when he is finally gazing up into heaven, the same Jesus, which is taken up from you into heaven, shall so come in like when I have seen Him, go into heaven. May the Lord add His blessing to His word. May the Lord speak to us. May the Lord speak to us. This wonderful theme of His second coming is from the heart of God. तेना पुन्रागमन्नु जे अद्भूत पतिग्ना छे, ते देवना वच्चन मा रदय मा थी छे. उसके पुन्रागमन के ये जो अद्भूत वच्चन है, उसके हिर्दय का बोज है. There are three things which are close and which are precious in the heart of God. देवना रदय मा त्रण बाबातो बो निकटनी अन मुल्यवान छे. परमेश्वर के हिर्दय में दीद बादे वहो थी महाद्भूण और मुल्वान है. And these things were hidden in the Old Testament times. जुना करार मा आवातो छुपायली हती. पराने नियम में ये बाते अच्छी भी हुई थी. But in the New Testament times, these things were revealed. लेकिन नए नियम के सब में ये सारी बाते खोल दी गई है. And one is the mystery of the gospel. उन में से एक है सुसमाचार का मरम. God's free offer of salvation to every human being, irrespective of country, color, culture, background. And everyone is offered freely by the grace of God's salvation. And that is the first mystery. ये पहलो मरमाते तो एच है कि कोईपन देश ना, कोईपन भाषा ना, रंग के रूप के कुटूम ना, कोईपन व्यक्ति ने देवनी कुरूपा द्वारा, ईशु ख्रिस्त नी मार्फते तारण नू विना मुल्यदान. सबसे पहला भेद तो ये है कि किसी भी कूल, भाषा और देश आया जाती के लोगों के लिए, मसी ईशु में परमेश्वर का कुरूपादान पापों की छमा है. And we find it in Ephesians chapter 6 verse 19, the mystery of the gospel. Ephesians 6 अधियान योगनिस में कलम मा अपने वाचिये जे, सुवार तानो मर्मा. And a second precious thing to the heart of God. And also the second mystery revealed only in the New Testament. We find it in Ephesians chapter 5 verse 32, the mystery of the church. Jew, a Gentile, redeemed by the precious blood of the Lord through faith in the gospel, freely may being made as one body, the church. Yehudiyo के विदेशियो, जे वे ईशु कृष्टना मुल्यवान रत्त द्वारा उदार पामे छे, ते वने एक शरीर मना रूप मा अठ्थात मंडडी मा एक करवामा आवे छे. यहुदी हो यह आन्य जाती हो, जो प्रभु इशु मसी के द्वारा उथार पाते हैं, उने एक देह में, याने कलीशिया में मिलाया जाता है. यह तो मंडडी नो मरमा थे. यह तो कलीशिया का भेद है. घ्री जो मरमा थे, ते उंच का जवानों नो मरमा थे. और तीसरा जो भेद हे, वो तो उठाय का भेद है. And the mystery of the rapture we find in 1 Corinthians chapter 15 and verse 51. A ruined, rebellious sinner by the gospel, transformed and added to the church, being prepared for the rapture. And these three things are told in the scripture as glorious things. आत्रण बाबतों ने शास्त्र महिमीत वातों के छे. इन तीन बातों को परमेश्वर का वचन महिमीत वाते बताता है. First, it's a glorious gospel, 2 Corinthians 4.4. वीजु करंथी 4, 4 अनुसार आ महिमावंत सुवारता छे. सबसे पहले तो दुसरा कुरंथी 4 और 4 ये महिमीत सुसमाचार है. तुसरा एफिसी 5 और सथाइस, महिमीत कलिष्या. And Titus 2.13, glorious coming, appearing of the Lord Jesus Christ. तीतस बिजादेनी तेर मी कलम प्रभुईशु ना प्रगट थवानी महिमा. तीतस दो और तेरवा पद प्रभुईशु मस्थी के प्रगट होने की महिमा. Now when we want to think about the Lord's coming, आप जारे प्रभु ना पुन्रागमन विशे विचार करवा मांगिये छे. For our convenience, we divide into seven parts. आपनी सवुलत ने खातर आपने साथ भाग में वेंची काडिये छे. हमारी सुविधा के लिए हम इसे साथ विभागों में विभाजित करते हैं. And the first part, we want to name it as prelude to His coming or the background of His coming. पहलो भाग तो ते छे के प्रभु ना पुन्रागमन विप्रस्तावना. पहला जो भाग है वो प्रभु ना पुन्रागमन की प्रस्तावना. And second, we want to consider the proclamation of His coming. बिजी बाबद प्रभु ना प्रगत्थवान विभु ना पुन्रागमन विप्रस्तावना. दूसरी जो बाद है प्रभु ना पुन्रागमन विशे नी प्रतिग्नाओ पुरी थाई रही छे के पुरी थाई चुकी छे. जो बाद है उसमें प्रभु ना पुन्रा का मन के लिए जो प्रतिग्याए वच्छन दिये गए हो, किस प्रकार पुरे हो चुके है और हो रहे हैं. And thirdly, the program of His coming. त्री जू तैना आववानो कार्यक्रम. और तीसरी बाद है उसके आने का कार्यक्रम. By God's grace, as we have seen this morning, there are two parts of His coming. परमेश्वर के अनुग्र से हाथ सुबह हमने देखा उसके आगमन के दो विभागों को. And many confusions, many questions, many doubts are there, because people don't differentiate between the first part of His coming and the second part of His coming. परभुईश्वर के वापस लोटने के जो है उसके दोनों विभागों अलग से हम ना देखे, तो कई प्रकार के प्रश्ण, समस्याय, संकाय हमारे मनों में जागती हैं. So we should know about the program of His coming. And then the parenthesis, or the gap in His coming. And then the parenthesis, or the gap in His coming. Don't be afraid, everything we can understand, everything is simple only. And topics may be high sounding, but the matter, the Holy Spirit has laid out very plainly. And then the preparation on our part, preparation for His coming. And then the parables regarding His coming. And then the Prabhu के पुनरागमन के जो दिश्टान्त है वे. All of us want to live for Him. And live an overcoming life. All of us want to live for Him, not to waste our time, but invest our life. We all want to live for Him, not to waste our time, but to invest our life. So the studying of these parables are important. And then the person, our beloved, wonderful Lord Jesus, person of His coming. Both now in this life and in eternity, the beauty, the glory of Lord Jesus Christ alone can serve us for you. All of our singing, all of our meditation, all of our talking and all of our life must be filled with Lord Jesus Christ. Our song, our opinion, our soul, our spirit, our prayer, our prayer, our prayer, our prayer, our prayer, our prayer. Right? ते सारी बाते प्रभु ईश्मसी से भर गई होनी चाहिए then our life will be fresh त्यारत आपनु जीवन्त आजु रहशे तभी हमारा जीवन्त आज़ी का होगा He is the same as today, today, forever ते गई काले आजे ने सदाकाले ओने ओच्छे वो कल आज और आने वाले सभी समय में एक साहे He is a living reality ते जीवन्त वास्तविक्ता चे ये को जीवित वास्तविक्ता है He is in our midst this morning अज सवार ते आपनी मद्ये चे आज सुबह में वो हमारे बीच में है He loves us equally ते आपने समान प्रेम करे चे वो हमसे समान प्रेम करता है He is willing to speak to us ते आपनी साहे बोलवा आतूर चे वो हमसे बात करना चाहता है So Would you mind if we pray again Shall we pray Pratna करिये Pratna करिये Pratna करिये Pratna करिये And now we are Turning to the prelude of His coming अवे प्रभई शुख्रिस्ट न आववानी प्रस्तावना अब सबसे पहले हम प्रभई शुख्रिस्ट के आगमन की प्रस्तावना की विशह में देखेंगे व्यूज शुख्रिस्ट के अववानी प्रस्तावना की विशह में देखेंगे try to solve with reference to cause and effect scientists and psychologists अने जे मानव जीवन छे जे जमा विगनानिकों ने psychologist छे ते वो अब रिते समझावा मांगे छे एक तो एनु कारण अने बीजी एनाती थती असर जो मनुशे का जीवन उसके विशे में जो विगनानिक है और मानव सास्त्रिये दो रिती से बताना चाहते हैं एक तो इसके असर क्या है और कारण जो हूँ ना खाओ तो हूँ भुख्यो थाओ यदि मैं खाना नहीं लेता तो मुझे भूख लगती है और यफक्ट इस हुग जो हूँ खातो न थी और इस असर थाये थै के भुख्यो थाओ St dalla नहीं खाने के कारण भूख लगथी है और यदि मैं शेम गॉद आए न भूख्यो काहते है जलदी पाच्वावी रच्व तो लेन आसा हूँ आए तो उसका कोई कारण होना चाहिए, वो क्यों वापस आ रहा है? Beloved, if you want to have answer for most of your questions, you have to go to the first book of the Bible called Genesis. वाला हो, तमारा प्रश्नना जवाब जो जोईता हो है, तो Bible नुझे पहलु पुस्तक उत्पति नुपस्तक छेते तरफ आवो पढ़ शे. प्रियो, यदि आपको अपने सवालों का जवाब चाहिए, तो आपको अवित्र सास्तर बाइबल का जो पहला पुस्तक है, उत्पति उसका काना पड़ेगा. And Genesis is the origin of everything. उत्पति तो सर्वन आरम छे. उत्पति शब की शुरुवात है. Everything is first mentioned there, the principle of the first mentioning. And we find the reason why the Lord should come again. When we look at the first chapter of the Genesis, उत्पति न पहलो अध्याई जारे जो ये छे. God created man with a great, high, holy, heavenly purpose. उत्पति न स्वर्ग इरादा साथे देवे मानस न बनावियू. साथ परमेश्वर ने मनुष्य की स्रिष्टि की. And the three of His most important attributes or characteristics God has shared with man while creating man. मानस ने बनावियू द्वारा देवे पुता ना जे त्रोण महत्वना गुण लक्षणों के पुता नुजे चारीत्र एनी त्रोण महत्वनी बावतों मानस नी साथे वेंची छे. मनुष्य को बनाने में परमेश्वर ने अपनी तीन महत्वन पुण चारीत्र के द्वारा उसे बनाया है. सव प्रथम मानस नी साथे पुता नी प्रतिमा वेंची. जनीश चप्ता नी प्रतिमा के अनुसार हुसे बनाया. उत्पती पहलो अध्याई सत्याविस्मी कलम. उत्पती एक अध्याई और सत्याईस्पद. So God created man in His own image. In the image of God created He Him. Male and female created He them. Now beloved, what is the image of God? प्रमेश्वर का स्वारूप क्या है? We find it, we find the answer in the New Testament, John's Gospel, Chapter 4, Verse 24. यहन न चार आदियाई के चाविश में प्रति उत्तर मिलता है. And there we find God is a spirit. यहाँ आप्रवांची एचे देव आत्मा छे. So when God created man, He created Him primarily with a spiritual being. जारे देवे मानस ने बनावियू, ते आरे न प्राथमिक उदेश ते आहतो, के ते आत्मिक मानस बने. And every other creation we find around, they were created by the mere word of God, from the mouth of God. जे आस पास नी तमाम सरुष्टी हती, ते देवे मात्रश शब्द थी, हाना मुख माती निकड़दा शब्दा थी देवे बनावी. उसके आस पास की जो सारी सरुष्टी थी, वो परमेश्वर ने अपने सिर्फ शब्द उसके मुझ से निकले हुए शब्द से बनाई थी परन्तो जारे देवे मानस ने बनावियो तारे उत्पती बैरने साथ प्रमाने पुतानान स्कोर ना स्वास ना स्कोर आमा फंकयो औने पुताना आत्मा यापयो लेकिन जब मनुष को प्रप्रवु ने बनाया, तो इत्पदी दो और साथ की अनुसार, उसको अपने स्वरूप में बनाया, और उसके नाको नथनों में अपनी जीवन का सांस पुंक दिया. And he became as living soul, a spiritual being. अने ते सजीव प्राणी थयू अने एक आत्मी क मानस थयू. अब वो साजी श्रिष्टी हो गया और आत्मिक मनुष बन गया अने ते देव नी साथे संगत मानी शकतो देव नी साथे वाच्चीत करी शकतो अने जाने देव नी समान हो तेर इतनु धोरन ते सुखानु बाव करता हतो वो परमेश्वर के साथ बाग कर सकता था परमेश्वर के साथ चलता था और परमेश्वर की तरह उसका व्यक्तित्व था अने ते आत्मिक जन होहाने कारणे देव ना जे भीचारों और संकल्पो ते थे संग्जी शकतो हतो आत्मिक मनुष होने के कारण परवेश्वर के हिदय में जो बोज था, उसका जो उदेश था, उसके जो विचार थे, उसकी जो योजनाय थी, ये सारी बाते वो समझ सकता था Secondly, when God created man, He gave him His dominion or rule over everything दूसरी बाद, जब परमेश्वर ने मनुष को बनाया, तब परमेश्वर ने मनुष को सभी चीजों पर, सभी बातों पर अधिकार करने का, अधिकार दिया He did not create him as a slave or as a machine तेने तेने मशीन के गुलाम तरिके बनावियो नहीं उसने उसे कोई यंतर या तो गुलाम नहीं बनाया He shared with him all his authority, all his dominion पतानो जए अधिकार हतो, ते तेनी साथे देवे बैंचियो लेकिन अपना जो राज करने का अधिकार था, वो उसे दे दिया He delighted to see man ruling and reigning Manus raaj चलाए, अधिकार करे, ये बात को देखने में उसे आनन आता था We find it in the 28th verse of Genesis 1 उत्पती एकन 28 में इस बात को हम देख पाते हैं Hereafter, to save time, we will have it read only in Gujarati Yes brother, 28 And according to people who make research They say, in the time of creation, there should have been more than 8000 birds And also more than 4,000 birds And more than 5,000 reptiles 5,000 से जादा रेंगने वाले जन्तु थे Now just imagine the capacity of the first man to name all of them To call all of them by name And to command and control every one of them by name And when man sinned जारे माने से पाप करियो लेकिन जब मनुष्ण ने पाप किया Disobeying God देवनी आगना तोड़ी और परमेश्वर की आग्या को तोड़ दी He lost the image तेने स्वरूप गुमावियो अपना स्वरूप खो दिया Spiritually he became dead आत्मी कृते ते मृतक थयो आत्मी कृती से मर गया And he lost his dominion वड़ी ते पोता नो अधिकार गुमावी बैठो और अपना राज खो बैठा And he lost his capacity to rule अपना जो अधिकार था उखो बैठा And scientists say In the human brain Only one out of thousand is working Sin brought damage, numbness In the super brain God gave to man And 999 part of the brain is Dysfunctional, not functional today अने पापने कारणे मानस ने जे सुन्दर मन माप्रबुये आपिवहतू एमा नुक्षान पहुंचिऊ अने 999 मों भाग मानस ना मगजनों काम करतो नथी के वड़ एकच टको काम करे छे पाप के कारण मनुष को परमेश्वर ने जो सर्वोतम दिमाग दिया था वो निश्क्रिय हो गया और 999 आउंश बिलकुल काम नहीं करते मातर एक आउंश ही उसका दिमाग का कारिय करता है and the third valuable thing God shared with man is His communion और थी महत्वा पूर्ण बाद जो मनुष्य को परमेश्वर ने बक्सी थी वो तो उसकी संगती थी suppose if somebody loves you very much मान लो कोई आप से बहुत ही प्रेम करता है and you accept that love and reciprocate that love उस प्रेम को आप स्विकार करते हैं उसका प्रतिभाव देते हैं how much you long to be with that person always always तो हमेशा ए व्यक्तिनी साथे रहा तामे किटलू बदू जंगता हो उचो तो उसके साथ सदय रहने की आपकी कितनी लालसा होगी the most loving and the most lovable person his presence alone can make heaven out of earth heaven out of any situation सबसे बड़ा प्रेमी और सबसे बड़ा जिस पर प्रेम रखा जाता है उनकी जो संगती है वो संगती ही इस संसार की सभी प्रिस्थितियों को स्वर्गिय बना सकती है लेकिन उपकार को तोड़ने वाले मनुष ने परमेश्वर की आग्या को तोड़ दी और परमेश्वर की उपस्तिति को खोदी इसी कारण उस दिन से लेकर आज तक मनुष सफ से दुरभागी मनुष है यह जो सुख है उसे कुछ संतुष्ट नहीं कर पाता खिया ती तेने तुरृप करी शक्ति नथी यह झीलाति प्रैट नहीं करत्या है यह परमेश्वर की आपाति ते तो वधारे ने वधारे भूखुत्पन करेचे अने मैन असंतो शीज्रेचे ये सारी बाते तो उसे ज्यादा और ज्यादा क्षुदातूर बनाती है ता और असंतुष्ट बनाती है वाला अश्यवा खरेवात न थी प्रियों क्या ये बात सच नहीं है आपड़े आज अगतनी केटली बदी वस्तुवनी पाच़ड फटकता हता तेम छता असंतुष्ट रहा जहां सुधी के प्रभु इस्वनी पासे न आवया और जो नहीं आविये तो हमेशा असंतुष्ट ज रहिशु इस संसार की कितनी चीजों के पीछे हम लगे रहते थे और सदय अत्रिप्त रहते थे लेकिन जब प्रभु इस्व मसी के आने के बाद हमारी जीवन अलग था लेकिन यदी हम इस्वनी के पास आते नहीं है तो हमारी इस अत्रुपति का कोई अंत नहीं होता अनुद्पती त्रोणा ने आठ माँ प्रेमाड इश्वर ने अपड़े जोईए छे जे मानस नी संगत नी ने माटे जंग तो हतो अनुद्पती तीन और आठ में हम उस प्रेमी परमेश्वर को देखते हैं जो मनुष की इस संगती को लालसा किये धूंडता रहता है आदम तू क्या छे आदम तू कहा है आदम तू कहा है तारव अगर हूँ आनंदी होई शक्तो नथी तेरे बिना में खुश नहीं हो सकता and you cannot have fulfillment in life without me मारा वगर तने जीवन में त्रूपती नहीं मडे और मेरे बिना तेरे जीवन में भी कोई तृपती नहीं होगी how much you have destroyed yourself ते पतानो किटलो बदो नाशानियो छे तूने अपनी कितनी बड़ी हानी उठाई है what glory I have planned for you तारमाडे में किटलो बदो महिमा राखियो छे और तेरे लिए कितनी महिमीत योजनाए में ने बनाई थी I made you in my image मारा स्वरूप मा में तुने बना भी हो मेरे स्वरूप के अनुसार में ने तुझे सिर्जा and there is no hindrance in knowing one another, moving with one another एक भी जाने जानवा मा, एक भी जाने साथे फरवा मा, कोई अवरोध नो एक दूसरे को पहचानने के लिए, एक दूसरे के स्वरूप चलने के लिए तुझे भी रुकावट नहीं थी I gave you all my authority and my co-regent to rule over every creation मैं तुझे सर्व अधिकार आपयो, मारो अधिकार आपयो के तुझे सर्व शुष्टी पर तु राज करे मैंने तुझे सब अधिकार दिया, जो अधिकार मेरा था, सब पर राज करने का और अधिकार करने का वो मैंने तुझे दे दिया and I don't seek for the companionship of anybody, fellowship of anybody, except you, Adam and Eve अन्य ओ आदम मने हवा, तमारा सिवाई हुविजा कोई नी संगत छोटतो न थी आदम और हवा, तुम दोनों के सिवा, मैंने किसी कोई भी और चीज की, किसी अन्य की संगती को खोजा ही नहीं Today, the same loving voice of God comes, John, Veraddao, and Mercy, Mary, Joseph, put your name, Veraddao अन्य आज ये एज प्रेमार देव नोवा जावे छे, John, Joseph, के Mercy, के Mary, तमारू नाम मुकिने, तु क्या छे? आज वही प्रेमी परमेश्वर की वाणी आप तक पहुँची है, John, Mercy, Mary, Adam, अपना नाम रखकर आप पुछ सकते हो, और उसकी पुकार को सुन सकते हो तारे माटे मारी योजना कितली महिमी थती, पना तारे तु क्या छो? God is not asking for information प्रभु आपनी माहिती पुछतो नथी He knows what we are आपने कौन छे, ते ते जाने छे हम कौन है, हम प्रभु जानता है आपने क्या छे, ते पन देव जाने छे हम कहा है, वो भी वो जानता है He asks for confession पन ते चाहे छे कि आपने कबूल करिये वो चाहता है कि हम मान ले He wants us to confess that we have fallen short of the glory of God, of the expectations and purposes of God ते चाहे छे कि आपने देवनी जी आकांग्षा छे, देवनी जी अपेक्षा हो छे, तेना थी पतित थया छे परमेश्वर की महिमा से हम रहीत हो गया है उसकी जो आसाय थी उससे हम बहुती कम मालूम पड़े है इस बात को हम जान ले, इस ये परमेश्वर हम से चाहता है अने ते पड़ो के भी धन्य पड़ो छे, जारे घमंडी मानस, पतानी जरूरिया जानी ने, देवनी पासे दयानी हाक मारे छे गर्विष्ट और पापी मनुस जब अपनी आवश्चिक्ता को पहचान लेता है, परमेश्वर की आवश्चिक्ता उसके जीवन में क्या है जान लेता है और पच्टाप के द्वारा उससे मानता है, वो पल जीवन की सबसे बड़ी महिमित पल होती है अने जे पतीत मानस तेनी पाछड देव पड़ियो अने तेने हांक मारतो रहो पतीत मन उसके पीछे परमेश्वर हो गया और उसे पुकार का रहा छेवटे प्रभु इसु स्वर्ग मत ही आवया ए माटे के आ पतीत मानस ने ते शोधी काडे अन्त में स्वर्ग छोड का प्रभी इसु मसी इस थर्दी पर आया ताकि इस पापी और पतीत मनुस को खोज निकाले जो तमें नहूं पता ना प्रयत न थी पता ने बडली शकिये तो ख्रिस्ट इस उन्या जगत मा आवा नी जरूर न थी आप और मैं यदी अपने ही पर प्रयासों के कारण कामों के कारण अपने आपको परिवर्दित करप सकते थे तो प्रभी इसु को इस संसार में आने की कोई आवश्यक्ता नहीं थी अपनी नी सहाई दशा जो इने त्या जगत मा आवियो लेकिन हमारी असहाई परिश्थिती को उसने देखा और वो यहां पर आया ते निश्पाप हतो वो पाप रही था थेम्टेट इन अल पॉइंस सच अस वी आ यत वितावट सिन हमारी तरह ही सारी बातों में उसकी परिक्षा की गई लेकिन फिर भी वो दोश रहीत पाप रहीत रहा विजु करंथी पांच अने क्वीस प्रमाने आ पृत्वी उपर जे सर्व मानवियो आवियाच तेमा केवल प्रभई इसु पाप रहीत हता दुसरा कुरंदी पांच वी क्वीस के अनुसार इस अनुसार में जो कोई जितने भी मनुस आए उनमें एक माध्र प्रभई इसु मसीही पाप रहीत था निर्दोश था However you examine him, secret public, in words, in deeds, in whatever form he is and when he was upon this earth and your declaration is 1 John 3.5 in him is no sin उसका जन जीवन लो, गुप्त जीवन लो, उसके विचार लो, उसके बोल लो, उसका जीवन का हर एक आउंस, किसी भी रिते से आप परख लो लेकिन जो कुछ भी उसका निश्कर्स आएगा, वो पहला युहन ना, तीन और पांच के अनुसार, उसमें कोई दोश नहीं था Now listen beloved, he did not do so, just to give us only an example how to live के विरिते जीवू एनु द्रस्टान तापवा प्रभु ईश्व आम जीवयानो था किस प्रकार जीना चाहिए, इसका उदाहरन देने के लिए प्रभु ईश्व इस प्रकार नहीं जीए थे He is our example But more than that, sinless blood on your behalf and my behalf should be shed for the forgiveness of our sins and also for the power to get deliverance from our sins He is the wish that we have the forgiveness of our sins and the forgiveness of the sins and the forgiveness of our sins निर्दोस निश्कलंक रक्त नी आवश्यक्त हती हमें पाप से बचाने के लिए, मुक्त करने के लिए और पाप पर विजय पाने की शक्ति देने के लिए निर्दोस निश्कलंक रक्त देना था इसी कारण प्रवीश्यक्त मसी निश्कलंक जीवन जिया मुए खृस्ति घर्मा जनमे हता मसी परिवार में मेरा जनम हुआ था आने बहु सिस्त में मरा उचेर था यह था बहुत ही चुस्त मसी ही सिस्त में मुझे बढ़ाय गया था और 15 साल के उम्र में मुझे पूर्ण सभासत बनाय गया I knew the blood of the Lord Jesus Christ would cleanse me from my sin mentally I knew it दिमागी रीच से तो मैं जानता था कि ईश्व मसी का रग मुझे सभी पापों से शुद कर शकता है पर्ण मारा जीवन मा कोई रुपांतर नो तू लेकिन मेरे जीवन में कोई भी बदलाओ नहीं था मारा पापों माफ थया चेवी मने कोई खात्री नो थी I could not say that I had passed from death unto life मैं कही नहीं बाता था कि में मृतियू से निकल कर जीवन में आ पहुचा हूं I was cheating myself only when I go to heaven at the door Peter will ask me are you a good man or bad man if I have been living very bad and my goodness is not more than my badness you would throw me into hell I thought I never know that I have been living very bad and I have been living very bad मेरी मानियता ये थी कि जब मैं मर जाओंगा तब स्वर्ग के द्वार पर पत्रस को मैं बताओंगा मेरे बुरे काम से मेरे भले काम जादा है इस कारण मुझे उसमें स्थान मिलना चाहिए मारा तारण विशे देवन वचन शु कैछे ते हूं जानतो जनोतो मेरे उधार के विशे में परमेश्वर का वचन क्या बताता है मुझे पता नहीं उए मानतो नहतो के एक अच पडमा हू संपूर्ण बदलाई शकू छू एक ही पल में मेरा संपूर्ण परिवर्थन हो सकता है इस बात को मैं विश्वास्त नहीं करता था एक रात्रे जारे मारी उमर सोल वर्ष नियाती लेकिन सोला वर्ष की आयू में एक रात्रे को बिलीविंग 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 what the word of God says about the power in His blood I cried out to the Lord Jesus Christ for mercy पर में शुकार वचन उसके रक्त की शक्ति के विशय में क्या कहता है उस पर विश्वास करते हुए मैंने उसको पुकारा One verse I want especially the young people and children to memorize is Colossians 1.14 और Colossians 1.14 पत को मैं चाहता हूं अब जवान और वच्चे इस पत को मुखागर कर ले In home, in the Lord Jesus Christ, we have redemption through His blood, even the forgiveness of sins ते ना मा इडले इसु क्रिस्ट मा आपडने उद्धार इडले पापोनी माफी जेना रक्त द्वारा छे ते छे जिसमें हमें चुटकारा अर्थात पापो की चमा प्राप्त होती है And beloved, there are two important things in the word of God told of what the blood of Lord Jesus Christ shed nearly 2,000 years ago can do for us today देवना वच्चन मा बे महत्वनी वातों कहे ली छे कि जे रक्त प्रभी इस्वे बे हजार वर्ष पहला वे उडाव्यू ते आजे आपने माटे शू करी शके छे God of God is not asking us to understand this देवन वच्चन आपने आज समझवानों कहतों न थी God of God is asking us as a child to believe this and act upon this देवना वच्चन बालक नी पैठे विश्वास करवानों कहे छे अन एना उपर कार्य करवानों कहे छे लेकिन परमेश करवर का वच्चन तो कहता है एक बच्चे की तरह हम उस पर विश्वास करे और उसके अनुशार करे because the blood is shed already now God can offer us freely the forgiveness of all our past sins रक्त वही चुकियो छे अने कारणे आपड़ा सर्व भुथकार ना पापो प्रभु आपड़ने माफ करी शके छे रक्त तो बैचुका है इसके लिए हमारे सारे भुथकाल इन पापों को पापों की ख्षमा हो शकती है that is what we find in Colossians chapter 1 verse 14 Colossians 1 और 14 में इस बात को हम देखते हैं even the forgiveness of our sins इटले पापों की छमा है no accusation, no guilty feeling, after that अने ते पची कोई प्रकार नो दोश नहीं अने कोई प्रकार ना आपड़ु विवेक आपड़ने दोशी ठरावतु नथी इसके बाद हमें कोई प्रकार से दोशित, अपना विवेक भी दोशित नहीं ठहरा सकता है my sins of forgiven and forgotten forever and ever मारा पाप माफ गया चे ने सदाकार ने माटे ते विसराई गया चे मेरे सभी पाप बाप हो गया है और परमेश्वर के तौरा भुलाए गया है सदाय के लिए and secondly we find the word redemption the redemption तिया आपड़े भी जो शब्द उधार जो ये चे और दूसरा जो शब्द है वो उधार देखते है and sometimes we imagine so much big spiritual thing and we don't understand the simple thing कई बार है अपनी कलपना में इन बातों को बहुत विशाल समझते है और समझने को असमर्द समझते है लेकिन ये बात सरल होती है redemption simply means freedom उधार एटले आजादी उधार तो मुक्ती है liberty स्वतंद्रता और स्वतंद्रता है तमें हजार हजार वार प्रयातन करो गं में इटली कोशिश करो परंदु ईशु खृष्णा रक्त वगर कोई स्वतंद्रता न थी आप कई कितने भी प्रयास कर सकते हो लेकिन प्रवीश मसी के रग्त के सिवा कहीं भी स्वतंद्रता मुक्ती है नहीं आप की जितनी गंदी आदत है उनसे मुक्ती मिलती है अलमस्ट एड़ी देगा है अलमस्ट एड़ी देगा है पाप की गंदी आदतों से पाप के सामर्थ से पाप की गुलामी से पल भर में यशु मसी के रग्त के द्वारा मुक्ती आज़ादी मिल जाती है अपने आपको दीन करते हैं जब हम अपनी आपकी वास्तविक्ता को मान लेते हैं और उससे कहते हैं उसको पकार देए तब हमारा प्रभू हमें मुक्ती दे सकता है मारा प्रिय जवान भाई मारी प्रिय जवान भाई मारी प्रिय जवान बेन प्रिय जवान बेन I started knowing the Lord when I was a young man I have gone through all your temptations and all your trials तमारा सर्व परिक्षणों माने कसोटिय माती हूँ पन पसार थयो छू आपके सामने जितनी परिक्षणाय आती है और दुख कसोटिय आती है और सभी से मैं गुजर चुका हूँ By the grace of God I can assure you Christian life 100% victorious life is possible अने अनुपवत ही प्रमाने तमने काउचों ने खात्रिय आपका चाऊँ चुके सोटका विजयी खृस्ती जीवन ते शक्या छे परमेश्वर के अनुगरत द्वारा मैं ये निश्चे दिलाना चाहता हूँ कि मसीही जीवन सत प्रतिशत विजयी का जीवन है And you come with confidence and you come confessing whatever may be your bondage this morning कबूल करता विश्वास्ती प्रभी ईश्व पासे आओ and तमारा सदाकार्ण महाटे तमें मुक्त थशो आपका कोई भी बंदन हो विश्वास के साथ उसको मानते हुए प्रभी ईश्व के पास आईए आप मिश्च ही उससे मुक्ति पाओगे No one is a hopeless case कोई भी आसा रही case नहीं है सरल विश्वास साथ आओ और कहो प्रभू मने तमारी माफी जोए मने शुद्धी जोए सरल विश्वास से कहो प्रभू मुझे तुम्हारी क्षमा और माफी चाहिए आतो प्रभी ईश्व ना पहला आगमन नी वाच्छे ये दो प्रभी ईश्व मसी के प्रथमागमन की बात है वो हमारे लिश्वास सार में आया कुरूस पर अपना प्रान दे दिया और आज आज हमारे ही दय के द्वारों को खटखटा रहा है ता कि वो अंदर आप आए और हमें मुक्ति दे ते शाओ के लिश्वास स्ञड़ के दिया ओगम कराई आज है जो चाहता है, जो कुछ भी आप में ख्वया है, वो आपको पुना प्राप्त हो जाए, उसकी संगती प्राप्त हो जाए, उसका अस्वरु प्राप्त हो जाए, उसका जो अधिकार है वो प्राप्त हो जाए, और उसके संग आप सिंगासन पर विराजमान हो, शली प्रहे, प् don't get up and go, kindly close your eyes, the Lord is here, the Lord is pleading with us, without us calling Him, He cannot do anything in our life, Lord I want you, I want to see you, when you are coming secretly, to take me to glory, that is your prayer, so far you are not born again, you have not come by simple faith under the forgiving and freeing power of the precious blood of the Lord, please call upon Him now, please call upon Him now, now we are stuck up the time, now there is a time, and show your dear, if you put up your hand, we want to help you, we want to pray for you, we are asking only for people who want to decide for salvation, don't feel shy, put up your hand and we want to help you, anybody among brothers or sisters, thank you anybody, anybody else, anybody, don't go away as you came in, I think nobody is there, I thought somebody was there, anyhow, we want to give you a chance, and we want to close our invitation, and you will regret throughout your lifetime, we humbly with each you, decide now, and put up your hand. अजिए अजिए अबी तक आपने इस प्रकार का निर्णे नहीं किया है, आज ही अभी ही उस निर्णे में आप आजाईए, अगर इस पल को आप खोदोगे, तो पूरे जीवन बर आपको इसका दुख रहेगा। और आपको आपको क्या है, doubtmm geben, आपको हम आपको हम ऊजाए, तो तामे सविए तक आपको दोजिए ऑको आपको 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 को आपकär्प़े में दुख़ का आपको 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 कर। झाल झाल